सबसे पहले राष्ट के परिशद एम्पुले अदिवेशद में ताल कटोरा स्टेडिम में मंच पे उपस्तित राष्ट जंतागल के राष्ट दक्षादन्या लालू परिशाद जी पार्टी के सभी वरिश्ट नेतागन अलग-अलग देश के प्रदेशों से आए हुए हमारे सभी नेता पद्रदिकारी कारिकर्टा मीडिया के हमारे साथी गन और भाईयों और बेहनों सबसे पहले आज बड़ी दुख की बात है कि आदन जी नेता जी जो समाजवादी आप कह सकते हैं समाजवादी वट बुरिक्ष छे एक प्रख्यात समाजवादी नेता रहें लोग प्रियर राज नेता रहें कुशन प्रशाशक रहें पिछ्णों और गरीबों और किसानों के जो नेता जी आज हम सबों के बीच नहीं रहें इसका हमको कहरा दुख है आजवादी नेता जी से कुछ दिनों पहले राष्ट अधर जी लालू जी के साथ हम मेदानता अस्पिताल गए थे उसका हाल सान जानने उस वकट प्रश्वादी थे तो हमारी और राष्ट अधर जी की मुलकात अखलेजी से हुई और हम लोगों को लगा उस्वम्य की सिहरत पर सुधार होता है तो अच्छी बात लेकिन आज सुबें जब ये खबर निधन की पगा चला तो हम सब लोग जो है मरमाहत हैं अधर्थी पुत्र के नाम से भी जाना इगाता है देश के रक्षा मंत्री साथ साथ इप्तर प्रदेश के जो देश का सब्से बड़ा प्रदेश के उसके कई बार मुख्य मंत्री भी रह चुके और हम लोगों से तो परिवाली कृष्टा भी है हमारी बहन उनके घर में लि आज हम लोगों के बीच नहीं है, समय समय पर हम लोगों को लगतार उनका अर्शिरवाद मिलता रहा है और आज हम सब लोग, आज के दिन आदर्णिय लालुजी को आप सब लोगों ने मिल करके तास्त अध्यक्ष बनाने का काम किया है पुना, इसके लिए आप सब लोगों को हम धन्यवाद देते हैं, बधाई देते हैं और आदर्णिय शरद जी हम लोगों के बीच आए हैं, हम उनका भी आज के कारिक्रम में अभिनंदन करते हैं, स्वागत करते हैं बख्वाद देते हैं पुनिय विद्धी आज करते हैं पूप्षोब बुद्धी आज करते हैं अजय विद्धी हम करते हैं बख्वाद देते हैं इस गाप्षोब आप्षोब जर रहन पाल जहां कि प्रस्टत करने हम नहां कि प्रस्टत प्रस्टत में व्माल कि नहां कि प्रस्टत एक बार आप सब लोग हमारे साथ बोलिएगा नेताजी अमर रहे नेताजी अमर रहे नेताजी अमर रहे आप सब लोगों का धन्देवाद आज सराज जी भी हम लोगों के साथ उपस्तित है जादा कुछ आज हम कहेंगे नहीं लेकिन आप सब लोगों को पता है कि ये जो कारिकरम था पहले से ही प्रस्तावित था कि डिल्ली में इस बार नाशनल एक्जेक्टिटिव की राष्टि कारिकार्णी की बैठक के साथ-साथ खुला देशन भी डिल्ली होगा और डिल्ली करने का ये मकसद है कि पूरे देश के जितने भी राष्टि जंतादल के हमारे कारिकरता है वो एक जगह जो देश की राजधानी जो डिल्ली है जहां से सियासत चलती है और डिल्ली में हुकूमत करने वाले लोग जो यहां बैठते है और जो मौजुदा हुकूमत करने वाले जो लोग है जिस प्रकास से देश को और सर्विधान को और देश के लोग तंद को तबाह करने में लगे है इसलिए आज राष्टि जंतादल के हर एक कारिकरता की जिमेवारी है कि देश के सर्विधान को बचाने का काम करे देश के लोग तंद को बचाने का काम करे और ये आने वाला जो दो हजार चौबीस का जो चुनोती है हम लोग डिल्ली इसलिए आए हैं कि हम लोग साल के तोरा में साल ठोकने के लिए हैं कि हम चुनाती के स्विकार करते हैं और पूरे देश में पूरे देश में जिस प्रकार से भाजपा के लोग लगे हुए थे जितने भी विपक्षी दलों की सरकार थी छेत्री दलों की सरकार थी राज्यों में वहाद तोरने में लोग लगे हुए थे खरीद फरोग करके बया धमका करके सरकार गिराने में लगे हुए थे लेकिन हम आदर लिए लालु जी का हम धन्यवाद देते हैं कि उन्हों ने जो फैसला किया आज जो देश में भाजपा जो औरों को गिरा रही थी दूसरे राज में लेकिन बिहार की धर्टे में लालु जी ने भाजपा को बाहर करने का काम किया कि आज बिहार में आप देखिएगा महागरबंदन की सरकार है साथ दल महागरबंदन में एक साथ हैं अकेले भाजपा जो है पीछे जाएगी और ये हम लोगों को का प्रयास है डिल्ली आ करके लोगों से कि देश चूटेगा या एक रहेगा ये आपको फैसला करना है आप देख लीजे आज आट सालों में देश बरबाद हो रहा है देश के संपत्यों को बेचा जा रहा है देश के सनुधान के जगे आरेसिस का अजेंड़ा लगुप करने का प्रयास किया जा रहा है किसान मजदूर नौजवान सब लोग परिशान है महेंगाई की मार यहीं लोग ना गाता था भाजपावाला लोग कि महेंगाई डाइन खाई जाते हैं आज डाइन नहीं बहुचाई हो गई है तो उसलिए आप सब लोगों को यह लोग जो छलिया लोग है जो कप्तिन नेवल दोखा देने का काम करते हैं बोच की रादिती करते हैं इनको देश के लोगों की सेवा से कोई मतलब ने इनको गरीबों से कोई मतलब नी आज बताएए एक भाजपा का MP, कोज से डिजाइन में लोग लगा हुआ है, एक भाजपा का MP है डिल्ली का, उग्यान बाटना था कि आल संखे जितने हैं, मुसल्मान जितने हैं, जो रेडी पे फल बेचते हैं, जो गुम्ती पे दुकान खोलते हैं, वहां से कोई खरीदी मत करो हिंदू भाई हो, कोई उन से खरीद मत करो, बताएए, क्या सोच कर भाई, जरा उस सामसर्थ को बता दीजे भाजपा वालों को, कि जितना डिजल पेट्रोल आता है, सब मुसल्मानी कंट्री से खर आता है, तो क्या डिजल पेट्रोल लेना बन कर देंगे, क्या, और कित नहीं बड़ी अबादी हमारे देश के लोगों की है, जो भी देश जाके रोजी रोटी करते हैं, अगर वहां भी ऐसा हाल होगा, तो एक जटके में करोरों लोग जो है रोट पड़ा जाएंगे, अमारे देश के लोग, आज यही भाजपा की ऐसी सोच है, जिसके वज़ा स हमारी आर्टिक्स किती देश का गड़ बढ़ा गया, चौपट को रखा है, मौदी दी कहते थे ना, यह ऐसा नहीं होता दोस्तों, दोज़ार चौदा से पहले जब मुक्ष मत्री से तो बोलते थे ऐसा नहीं होता दोस्तों, रुपईया कमजोर हो जाए, हमें भी शाशन कि हमें पता है, अब आठ सार में बता दीजिए, रुपईया सबसे महंगा हो गया, सबसे मदार वीचे गिर गया, डॉलर जो हो गया, बदब एक डॉलर पर आपको बेरासी रुपईया देना होगा, पहले क्या था? पचास रुपईया होता था, साथ रुपईया होता था, तो मोदीजी को सरियंतर लगता था आप जब बेराशी रुपया हो गया है डॉलर का तो आज क्या हाल है भई दो करोरे लोगों को रोजगार देंगे पन्रा पन्रा लाग रुपय खाते में देंगे स्मार्ट सिटी बनाएंगे एक वादा जो है पूरा नहीं हुआ इसने इन लोगों का हिडन देंडा है जब मुद्दे की बात करोगे बेरोजगारी की बात करोगे महिंगाई की बारे में बात करोगे भाई चारे के बारे में बात करोगे, किसान के बारे में बात करोगे, शिक्षा के बारे में बात करोगे, देश की सुरक्षा के बारे में बात करोगे, तो ये लोग अपना वहीं अजिंदा, जो पुराना इनका जो फर्मूला है, वहीं लेकर क्या जाएंगे, हिद्धू, मु आप लोग जितने साथियां आएं है देश भर्चे आप लोगों के कंदे पे बड़ी जिबेवारी है भाई चाया को कायम रखना है जो भरकाने का काम करेगा उसको भी सबग सिखाना है इसलिए हम लोग गांधी जी लोहिया जी करपुरी जी जेपी जी के मानने वाले लोग है उनके विचाटबारआ पे चलने वाले लोग है इसलिए अगर कटरपंद का कोई जवाब दे सकता है तो वो समठवाद इसलिए और आप समझिए इन लोगों का बहुत अजंडा है तो हम जाणा कुछ ना कहींगे आप लोगों से तना ही कहींगे कि आप लोग, सब लोग गोल बंद रहिएगा कहीं घबराने की जरुवत नहीं है लेकिन कभी-कभी आप लोग एक बात समझ जाएए हमारा पार्टी है, महागरबंदन है कभी-कभी हम सब लोगों को जो बड़ा मकसद है, बड़ी दिनराई है उसको हम लोगों को देखना है अगर छेत्रिय दल आपस में ही लड़ते रहेंगे तो सबसे बड़ा बेवकूफी पन होगा इसलिए छेत्रिय दलों को हम सब लोगों को एक जुट रहना है और कोई हम में से अगर कोई एक साथी हमारे दल का अगर कोई कुछ बोलता है जिससे भाजपा को फाइदा होगा तो उनको हम बता देना चाहते हैं कि एक कैसा होना चाहिए आज या तो आप भाजपा की तरफ रहिए या भाजपा की विरोध में रहिए यह दोनों जगना रहकर के काम होने वारा नहीं है उसलिए आप सब लोगों को हम यह बताना चाहते हैं एक जूट रहना है तो चौबीस के लिए आप लोग तैयार हैं की नहीं हैं, हाथ इठाकर के सब लोग बताई है, चौबीस के लिए तैयार हैं की नहीं, और हम लोग जीते ही हैं, हम तो पहले बोले देना, करे के बाद, जीते के बाद, करे के बाद, लड़े के बाद, जीते के बाद, तो आप नहीं सायोग मिलता रहा है हम लोग जल्दी लए जो शरकार बनिए कई लाखों में लोग नौक करेंजाले हैं सरकारी नौक करेंडी देने जाले पूरे सिस्टेम को हम लोग सुधार देंजाने उसलिए आप सब ओन से यही पराथना है लेकिन जितना जब तक आप संगठन को म चाहे अती पिछले समाज के हो, दलित समाज के हो, उनको जब तक सीने से नहीं लगाईएगा, तक आप अपने मकसद को हासिल नहीं कर सकते, अनुशाशन में रह करके, आप सब लोग इस बात को हम, आप सब लोग से हाँ जुनकर क्या पील करेंगे, एक का मेरा माना हुआ किज सही में बताइए, कहीं भी जाइएगा, तो कभी इनका दोआना जुतने में बुराई नहीं है, अगर छोटी जातियों के हाँ जाइएगा, तोलों में जाओगे, गाओं में जाओगे, अपि पिछला जो कमजोर वर्ग है, जो समाज के अंतिन पैदान के जो गरीब रहता है आपको उसकी रच्छा भी करना है, शुक दुख का भागिदार बनियेगा कि नि बनियेगा, लेकिन अपना सोभाओं में भी जो है बदलाव लाने की जरुवत है, तो इसको बड़ा काम तो है नहीं, अगर छोटे जो कमजोर वर्ग है, उन्तों अगर मों के धारा में लाना शुक दो है, तो आपनों कि दिना नहीं हो सकता, वो कि धना मिला ї कि निए लाना, तो अपने सोभाओं में हम सब लग परिवर्तन नाएंगे की नि लाएंगे, वदलाव लाइंगे की निलाएंगे, कोई नफरत इत्शा नहीं, कोई भेध भाओं नहीं, शब को साथ लेकर के चलेंगे और यह हमारी देश की पहली ऐसी पार्टी है जहां राश्टे जजी ने पार्टी के संगचन में आर अच्छन लागू करने का काम किया और यहीं नहीं हम लोग सब लोग जो है इस काम को हम लोग करें जो नब्बे में लोग क्या करते थे नब्बे में हम लोग कितने लोगों के साथ हैं सबी समाज के लोग और यह पार्टी तो A-2-Z की पार्टी है ना चैय पिछडा हो अठी पिछडा हो दलित हो महादलित हो अल शंख्यक हो क्या कोई धर्म के हो कोई वर्क के हो या प्रगतिशीलवल के लोग हो यह पार्टी सबो की पार्टी एट उजेड की पार्टी और इससे भाजपावरे लोग को बहुत दिक्स होता है कि अब तो स्वान जासी के लोग खुल करके मुद्धा की बात कर रहे हैं वोल रहे हैं भाजपा जो है बीजेपी का मतलब भरका जुटा पार्टी है सब लोग अब जो है बेरोजगारी पर बात कर रहे हैं और विहार चुरा में 2020 के चुरा में सभी लोगों का हमको साथ बिला चाहे अपरकास्ट हो बैकवर्ड हो सब लोगों का दलित हो सब लोगों ने साथ दिया इसलिए साथ दिया कि आप सही मुद्धे की लड़ाई लग र कि अवर्ड हुआ धिर वा जो हम लोगों ने करना नहीं किया था कि आज के दिनी जो है निता जी हमरे बीच में लेही है तो आज सर्धान जिली तो हम लोगों ने आपिक किया ही है तो हम ज़ादा कुछ ना केते हुए आप लोगों को पुना बधाई देने का काम करते है यहां आया हो आये का अदमी बुला अपने खर्चे पड़ाया अपने लोग खुद पहुंचा इस बीजयोपी वाला जैसा नह पुचला के लिए जा रहा है बोलता है भाग्पावल अचलो रहली में मोधी जी से इंदीना आवाज दिला देंगे बीपी अल्काइट बनवादेंगे तो यह सब वाली पार्टी में यह लाली जी की लोग प्रियता है देज भर में उस वज़े से इस सब चीज हो रहा है हम सब लोगों को हम यहां स्वागत करते हैं और अपनी बात को यही समाख करते हैं और सद्धा के शुमन फिर से लेता जी के चड़नों पर हम गिराते हुए अपनी बात को खतम करते हुए जै हिन जै भीहाद जै राश्क्री दंतादर